इस प्यार को क्या नाम दिया जाए जो पर्दी में भी है और सब के सामने भी इन विज्वल्स को अगर आप गौर से देखें तो आपको दिखेगा दो लबस के बीच का वो प्यार जो पब्लिक में तो नहीं लेकिन बी टाउन में बिन्दावाई एक रफ कट्रीना है जो सल्मान जैसे अखड इनसान के सामने भी ड्रिंक्स करने से कत्राती नहीं है दूसरे दरफ सल्मान जो दूसरों के सामने कट्रीना को हग करने से गुरेश नहीं करते ये विज्वल्स बेशक कुछ साल पुराने हैं और इसके बीच में कट्रीना और रनबीर कपूर की लब स्टोरी भी शुरू होकर बुरे अंजाम पर पहुँच चुकी है रनबीर से सेपरट होने के बाद कट्रीना को फिर आई सल्मान की याद और उन्होंने की सल्मान से फरियाद फिर उनका सहारा बनने की और देखिए एक बार फिर सल्मान ने उन्हें टाइकर जिन्दा है में अपने ओपोजित कास्ट किया अब सवाल ये है कि इतने सानों बाद हम ये विजुल्स आपको क्यों दिखा रहे हैं तो उसका जवाब है रिसेंटली दोनों का गोवा के ऐपोट बस स्पॉट किया जाना जब दोनों इफी के ग्रान फिनाले से लोट रहे थे बट जैसे ही दोनों मुंबय एपोट पर आए कि यहां आते ही दोनों अलग हो गए और अपने अपने रिस्पेक्टिव स्कार में घर वापिस लोटे ऐसे में ये सवाल उठना तो जायज है कि आके अब भी दोनों अपनी रिलेशनशिप को सब के सामने एक्सेप्ट करने से क्यों जाते हैं वो भी तब जब दोनों के ही फैंस दोनों को एक साथ देखकर खुश होते हैं